नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में प्राथमिक शिक्षकों से पहले अपग्रेड हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति। झारखंड में बड़ी संख्या में प्राथमिक शिक्षकों की होने वाली नियुक्ति से पहले राज्य के अपग्रेड हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति हो सकती है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। झारखंड लोक सेवा आयोग को दोबारा नियुक्ति की अनुशंसा भेजी जाएगी। हालांकि इससे पहले नियुक्ति से संबंधित नियमावली में आंशिक बदलाव किया जाएगा। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें कि राज्य के अपग्रेड हाई स्कूल में प्रधानाध्यापकों के छह सौ अड़सठ पदों पर होने वाली नियुक्ति लंबे समय से लटकी हुई है। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा आवेदन मांगने के लगभग दो साल बाद नियुक्ति प्रक्रिया रद्द कर दी गई थी। झारखंड में 21 तक बारिश। झारखंड में आगामी 21 अक्टूबर तक बारिश से राहत नहीं मिलने की संभावना है। इसके बाद मौसम साफ होने की उम्मीद है। बता दें, 17 और 18 अक्टूबर को राज्य के उत्तरी पूर्वी, दक्षिणी पूर्वी तथा मध्य भागों में कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। साथ ही हल्के से मध्य दर्ज की गर्जन होने की चेतावनी मौसम केंद्र रांची ने जारी की है। बता दें, इस दौरान रांची और उसके आसपास के क्षेत्र में सामान्यतः बादल छाए रहेंगे। 17 अक्टूबर को अधिकतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 22 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। ई श्रम पोर्टल में रजिस्ट्रेशन के लिए मजदूरों को मिलेगी जानकारी। असंगठित मजदूरों को ई श्रम पोर्टल में रजिस्ट्रेशन के लिए जानकारी देने के उद्देश्य से लोहरदगा डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने जिले के सभी प्रखंड के लिए श्रमिक रथ रवाना किया है। बता दें, इस दौरान मजदूरों को बताया जाएगा कि ई श्रम पोर्टल में रजिस्ट्रेशन निःशुल्क होगा। श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार और श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विभाग के निर्देश पर श्रम विभाग लोहरदगा की ओर से जिले के सभी प्रखंडों के लिए श्रमिक रथ रवाना किया गया। इस मौके पर डीडीसी अखौरी शशंका सिन्हा, अनुमंडल पदाधिकारी अरविंद कुमार मौजूद थे। कोरोना वैक्सीनेशन पर सरकार ने लिया बड़ा फैसला। राज्य में कोरोना का टीकाकरण एक बार फिर रफ्तार पकड़ेगा। बता दें, स्वास्थ्य विभाग ने अब प्रतिदिन तीन लाख लोगों का टीकाकरण करने का निर्णय लिया है। इसे लेकर सभी जिलों का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बता दें, विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी उपायुक्तों को पत्र भेजकर लक्ष्य के विरुद्ध टीकाकरण सुनिश्चित करने के लिए निर्देश दिए हैं। बता दें, मुख्य सचिव ने निर्धारित किए गए लक्ष्य के तहत समुचित माइक्रो प्लानिंग बनाकर योग्य लाभुकों को पूर्व में पहचान कर टीकाकरण करने को कहा है।
झारखंड में तीन दिन विशेष टीकाकरण अभियान। अपर मुख्य सचिव ने जिला तथा पंचायत स्तर पर प्रतिदिन लक्ष्य प्राप्ति हेतु प्रत्येक सप्ताह के शुक्रवार, शनिवार तथा रविवार को विशेष टीकाकरण आयोजन करने को कहा है। साथ ही टीकाकरण की तिथि एक दिन पूर्व सभी तैयारियों की व्यक्तिगत रूप से समीक्षा करने तथा सुरक्षा संबंधी पहलुओं का आकलन कर आवश्यक कार्रवाई करने, सप्ताहांत टीकाकरण अभियान के पूर्व प्रखंड स्तरीय टास्क फोर्स की बैठक करने तथा इसमें सामाजिक संगठनों से मदद लेने के निर्देश दिए हैं। बीएड दाखिला की अंतिम मेधा सूची जारी। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने राज्य के सरकारी व गैर सरकारी बीएड संस्थानों में वर्ष 2021-23 सत्र में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदनों तथा औपबंधिक मेधा सूची पर मिली आपत्तियों के आधार पर अंतिम मेधा सूची प्रकाशित कर दी है। बता दें, कोरोना के कारण इस बार अभ्यर्थियों के स्नातक के अंकों के आधार पर मेधा सूची तैयार की गई है। हालांकि शनिवार से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तथा सीटों तथा संस्थानों के आवंटन के लिए विकल्प भरने की प्रक्रिया नहीं शुरू हो सकी। हफीजुल की मनमोहन सिंह को श्रद्धांजलि पर रघुवर दास। नई दिल्ली के एम्स अस्पताल में इलाजरत पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को मृत बताकर मौन रखने वाले झारखंड के मंत्री हफीजुल हसन ने सत्ताधारी दलों की खासी किरकिरी कराई। हालांकि हफीजुल ने बाद में इंटरनेट मीडिया के माध्यम से माफी मांगी। इसके बावजूद भाजपा ने उनकी खासी चुटकी ली। बता दें, मंत्री के साथ साथ भाजपा नेताओं ने राज्य सरकार के मुखिया पर भी निशाना साधा। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने तांजा कसते हुए कहा कि जैसा राजा वैसा मंत्री। मंत्री का वीडियो पोस्ट करते हुए उन्होंने लिखा कि यह है हेमंत सरकार के मंत्री हफीजुल हसन। धोनी की टीम को सीएम हेमंत ने दी बधाई। महेंद्र सिंह धोनी की टीम चेन्नई सुपर किंग्स के आईपीएल का खिताब जीतने के बाद झारखंड में भी खुशी का माहौल है। बता दें, आम लोग से लेकर मुख्यमंत्री, मंत्री और नेता तक बधाई दे रहे हैं। बता दें, झारखंड के खेल जगत से जुड़ी हस्तियां भी धोनी को चौथी बार आईपीएल जीतने पर बधाई दे रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी धोनी को बधाई दी। उन्होंने कहा कि यतो धर्मस्ततो जय, जहां अपने कर्तव्यों का पालन है वहां विजय है। रांची के लाल माही एवं चेन्नई सुपर किंग्स को आज के जीत की हार्दिक बधाई। रैश ड्राइविंग पर 145 वाहन चालक से जुर्माना। छत्तीसगढ़ में हुई घटना के बाद रांची पुलिस अलर्ट पर है। बता दें, पुलिस रैश ड्राइविंग और ट्रैफिक नियम तोड़ने वाले पर कार्रवाई करेगी। पुलिस की ओर से इसकी शुरुआत भी कर दी गई है। बता दें, एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा के निर्देश पर शहर भर में ट्रिपल राइडिंग, नशे में ड्राइव करना, रैश ड्राइविंग करने वालों के खिलाफ अभियान चलाया गया।
शहर के चौक चौराहों पर थानेदार से लेकर डीएसपी तक वाहन चेकिंग अभियान में जुट गए। बता दें, इस दौरान पुलिस की टीम ने शहर के विभिन्न इलाकों से 145 वाहनों को पकड़ा। सभी वाहन चालक यातायात नियम का उल्लंघन कर रहे थे। झारखंड में कोरोना के आठ नए मरीज मिले हैं, जो रांची से पाँच, पूर्वी सिंहभूम से दो, बोकारो से एक शामिल हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 123 है। भारत में चौदह हज़ार तिहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख नवासी हज़ार तीन सौ बयालीस है। रांची में रंगदारी मांगने वालों की जांच के लिए विशेष सेल। रांची के सीनियर एसपी सुरेंद्र कुमार झा ने रंगदारी रोधी सेल का गठन किया है। बता दें, सेल के प्रमुख डीएसपी नीरज कुमार को बनाया गया है। बड़े कारोबारी अपराधियों के निशाने पर हैं। फोन, मैसेज और वर्चुअल कॉल के माध्यम से लगातार कारोबारियों से रंगदारी की मांग की जा रही है। कुछ मामलों में शिकायतें पुलिस के पास पहुंच रही है तो कुछ कारोबारी रंगदारी की राशि देकर अपराधियों से पीछा भी छुड़ा रहे। इसीलिए एंटी एक्सटर्शन सेल को सक्रिय कर दिया गया है। बता दें, सीनियर एसपी के मुताबिक राजधानी में एंटी एक्सटर्शन सेल को एक्टिव कर दिया गया है। थाने में मामला दर्ज होने के बाद तत्काल अपने स्तर से मामलों की मॉनिटरिंग यह सेल शुरू करेगी। सीनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप झांसी यूपी में हॉकी इंडिया की ग्यारहवीं राष्ट्रीय सीनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2021 होगी। बता दें, यह इक्कीस से 30 अक्टूबर तक होने वाले इस टूर्नामेंट में देश भर की महिला हॉकी टीम भाग ले रही है। हॉकी झारखंड की महिला टीम भी इसमें शामिल होगी। इसके लिए टीम की घोषणा शनिवार को एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम सिमडेगा में की गई। टीम में कोच, मैनेजर सहित कुल 20 सदस्य शामिल हैं। बता दें, झांसी के लिए यह टीम रविवार को रवाना होगी। रामगढ़ में रावण दहन के दौरान हिंसक झड़प में डीएसपी समेत छह पुलिसकर्मी घायल। रामगढ़ जिले के रजरप्पा थाना क्षेत्र में शनिवार रात नियम के विरुद्ध कराए जा रहे रावण दहन कार्यक्रम के दौरान पुलिस और लोगों के बीच हिंसक झड़प हुई। इस झड़प में डीएसपी और थानेदार समेत छह लोग घायल हो गए, जिन्हें सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। दरअसल बड़की पोना गांव के केतारी टोला में लोगों द्वारा रावण दहन कार्यक्रम का आयोजन नियम के विरुद्ध किया जा रहा था। गश्ती के दौरान पुलिस ने जब उन लोगों को इस कार्यक्रम को रोकने को कहा तो वे भड़क गए और पुलिस पर लाठी डंडे से हमला करने के साथ पथराव करने लगे। केंद्र सरकार कोयला उद्योग का कर सकती है निजीकरण, कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पूर्व अध्यक्ष और पूर्व सांसद डॉक्टर अजय कुमार ने कोयला उद्योग के निजीकरण होने की आशंका को जाहिर करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है। पत्र में मुख्यमंत्री से अनुरोध करते हुए लिखा है कि देश में कोयला संकट नहीं है, यह संकट केंद्र की बीजेपी सरकार की ओर से बनाया गया है ताकि कोयले का निजीकरण किया जा सके।
डॉक्टर अजय ने इसकी जानकारी अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर दी है। बता दें, डॉक्टर अजय ने अपने पत्र में कहा है कि केंद्र की बीजेपी सरकार कोयला उद्योग के निजीकरण को लेकर कदम उठा सकती है। भद्रकाली मंदिर में बिना स्लॉट बुकिंग कराए उमड़ी भीड़। नवरात्र के दिनों में चतरा के इटखोरी में मां भद्रकाली का दरबार भक्तों से गुलजार रहा। बता दें, करीब तीस हजार श्रद्धालुओं ने माता का दर्शन किए। माता का दर्शन करने वालों में झारखंड समेत पश्चिम बंगाल, बिहार, यूपी, एमपी के श्रद्धालु यहां पहुंचे। बता दें, दस दिनों तक मंदिर परिसर भक्तों के जयकारा से गूंजता रहा। ऑनलाइन बुकिंग की जगह ऑफलाइन श्रद्धालुओं की संख्या ही अधिक रही। झारखंड सीएम हेमंत के बड़े भाई के नाम पर बनी दुर्गा सोरेन सेना। झारखंड में सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा की विधायक सीता सोरेन की बेटियों ने अपने दिवंगत पिता के नाम पर दुर्गा सोरेन सेना गठित की है। बता दें, बिजनेस मैनेजमेंट और विधि की पढ़ाई कर चुकी राजश्री सोरेन और जयश्री सोरेन ने विजयदशमी के मौके पर इसकी घोषणा अपने मां के धुरवा स्थित सरकारी आवास पर की। हालांकि इस आयोजन में सीता सोरेन शामिल नहीं हुई। बता दें, पहले कहा जा रहा था कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष शिबू सोरेन आएंगे, लेकिन वह नहीं आए। कांग्रेस के लिए सिरदर्द साबित होगा बीस सूत्री कमेटियां का गठन। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने बीस सूत्री कमेटियों के गठन से संबंधित फार्मूले को स्वीकार तो कर लिया है, लेकिन कमेटियों का गठन पार्टी के लिए सिरदर्द साबित होने वाला है। बता दें, आंतरिक अनुशासन के नाम पर पार्टी की स्थिति से सभी परिचित हैं और यह भी कहीं न कहीं तय माना जा रहा है कि जिन लोगों की अनदेखी कमेटियां के गठन में हुई है, वे विरोध का रास्ता पकड़ सकते हैं। जेई एडवांस में रांची के Rahul झारखंड topper. JEE advance का रिजल्ट शुक्रवार को विजयदशमी के दिन जारी कर दिया गया। इस परीक्षा में रांची के रहने वाले राहुल कुमार झारखंड स्टेट टॉपर रहे। बता दें, राहुल ने परीक्षा में दो सौ अड़तालीसवां रैंक प्राप्त किया है। वे डीपीएस रांची के छात्र हैं। बता दें, डीपीएस रांची के ही अंकित कुमार जैन 2019 में एवं दयाल कुमार 2020 में जेई एडवांस के स्टेट टॉपर बने थे। विस्थापन आयोग का अविलंब गठन करे झारखंड सरकार। राज्य में विस्थापन अभिश्राप बना है। बता दें, डीवीसी, सीसीएल, बीसीसीएल, एचईसी सहित एक दर्जन से अधिक कल कारखाने खुले। इनमें कौड़ी के मोल किसानों की जमीन ले ली गई। आज़ादी के इतना दिन बीत जाने के बाद भी विस्थापन आयोग का गठन नहीं हुआ। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मांग करती है कि झारखंड विधानसभा का विशेष सत्र बुलाकर एक महीने के अंदर विस्थापन आयोग का गठन करे। यह बातें भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी राज्य कार्यालय रांची में भाकपा के राज्य सचिव सह हजारीबाग के पूर्व सांसद भुवनेश्वर प्रसाद मेहता ने संवाददाता सम्मेलन में कही है।
मतांतरण के खेल पर रोक व घर वापसी के लिए अभियान। विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष आलोक कुमार ने कहा है कि झारखंड सहित कई राज्यों में धोखा, लालच और दबाव के बल पर अवैध रूप से मतांतरण का खेल चल रहा है। अनुसूचित जाति, जनजाति एवं गरीब लोगों का मतांतरण कराने में कई संगठन लगे हैं। अवैध रूप से मतांतरण के खेल पर लगाम लगाने और उनकी घर वापसी के लिए विहिप झारखंड सहित पूरे देश में अभियान चलाएगी। ब्लैक फंगस से युवक की रिम्स में मौत। रिम्स में इलाजरत एक तेईस वर्षीय युवक की मौत ब्लैक फंगस से हो गई है। बता दें, मरीज ब्रिज मोहन प्रजापति का इलाज रिम्स के न्यू ट्रामा सेंटर में चल रहा था, जहां उसकी हालात लगातार खराब होती चली गई और शनिवार को उसने दम तोड़ दिया। बता दें, इसके बाद रिम्स में एक भी ब्लैक फंगस का मरीज नहीं बचा है। एक माह पहले भी ब्लैक फंगस से ही एक महिला की मौत हुई थी। झारखंड के पांच हवाई अड्डे सौर ऊर्जा से होंगे संचालित। झारखंड के पांच हवाई अड्डों से न केवल हवाई उड़ानों का संचालन होगा, बल्कि ये अब ऊर्जा उत्पादन का केंद्र भी बनेंगे। इसके लिए झारखंड सरकार ने एक महत्वाकांक्षी योजना बनाई है, जिसके लिए बोकारो, देवघर, दुमका, गिरिडीह और राजधानी रांची के हवाई अड्डों की खाली पड़ी जमीन पर सोलर ऊर्जा पैदा करने वाले प्लांट लगाए जाएंगे। इसके लिए राज्य सरकार ने इन प्लांटों को लगातार ऊर्जा उत्पादन करने के लिए एजेंसी का चयन करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। चयन का काम पूरा होते ही उसे प्लांट लगाने के साथ ऊर्जा उत्पादन शुरू करने का कार्य का अलॉटमेंट कर दिया जाएगा।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।